हेलो एवरिबन कैसी हो आप सब लोग को अमेद का था हूँ और आज यहां पर जो दिन से बार्श हो रही है बार्श की वजय से खिसान्हों का बहत बूरा हाल अखिए नुक्सानुं необходимо दिखाते हैं आपको हमारी फसलवा कैसे कितना नुक्सान हुआ है इस बारिश की वज़ा से किसानों का बहुत ज्यादा नुक्सान हुआ है गियूं गिर कर सारे खराब हो चुके हैं बहुत बड़ा नुक्सान हुआ है दो दिन से कॉंटीनू बारिश हो रही है और ग्योंओं के अंदर पानी खड़ा हुआ है हाँ जी भाईयो आप देख सकते हैं इस बे मुस्मी बारश की वज़ा से किसानों का कितना हुआ नुकसान जिस सारे ग्यों घिर चुके हैं और अभी भी कॉंटीन्यू बारश हो रही है दो दिन से आज दूसरा दिन है आपको दिखाते हैं देखो इस ग्योंओं के बाली अभी कच्ची बाली है आप देख सकते हैं आप इसमें अभी बिलकुल हरा दाना है अब इसमें से क्या निकलेगा किसानों का बहुत ज़्यादा नुकसान होगा है यह हमारे सारे ग्योंट देखो गिर चुके हैं और किसी साब से गिरे हैं देख सकते हो आप बहुत बड़ा नुकसान होगा है और अब ही उपर बादल ऐसी मंड़ा रहे हैं बारिश हो रही है कांटीनू जैसे सावन बादों के महिने में जैसे बारिश होती है वैसे ही हो रही है अब ही आप देखो सारे ग्यों आसी गिर गया 50-60% तो नुकसान हो चुका इस गियों का आप देख सकते हैं कितने बुरे हलात हैं और आप ये देखो इसमें पानी वैसे खड़ा है जैसे द्धान के खेतों में पानी खड़ा होता है अभी ये गियू है देखो बहुत ज्यादा बारिश हुई है ये आज रात में दो दिन से कॉंटीनियू हो रही है ये बारिश है सारे गियू ऐसे गिरे पड़े हैं और ये पानी खड़ा है गियूँ के अंदर आप ये देखो अभी ये सारा पानी खड़ा और बाली सारे गियू गिरे पड़े हैं ये देखो अब जैसारे गियू खराब हो जाएंग अब ही पता नहीं कितनी और बारिश होगी देखो सारे क्यों गिरें पड़े हैं हमारे अगर आज का वीडियो जे आपको अच्छा लगाओ लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब जरूर करना